आपके पास redmi 9 power mobile है और आपके मोबाइल में यहाँ पे नीचे जो back button आती थी, home button आती थी, वो बटन आपके मोबाइल में नहीं शो हो रही हैं। आपका मोबाइल पूरी तरह से फुल स्क्रीन मोड में आ, आ गया है। तो इसे आप कैसे ठीक करेंगे, फुल स्क्रीन मोड को अपने फ़ोन से कैसे हटाएंगे और यहाँ पे नीचे जो पावर और back button आ रही थी वो वापस से कैसे लाएंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। तो इसके लिए देखिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आपको जाना है। इसके बाद नीचे तरफ स्क्रॉल करके आपको आना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, या हो सकता है आपके फ़ोन में एडवांस सेटिंग का हो। आपको यहाँ पे एडिशनल या एडवांस सेटिंग पे इस तरीके से क्लिक करके और नीचे तरफ स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा full screen display का। आपको यहाँ पे full screen display पे इस तरीके से क्लिक करके और इस पेज पे आपको आ जाना है। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे शो नहीं होता है, देखिए यहाँ पे शो नहीं होता है, तो आपको ऊपर अपने मोबाइल की जो मेन सेटिंग होती है यहाँ पे ऊपर आपको आना है। यहाँ पे आपको सर्च करना, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको सर्च करना है फुल स्क्रीन, यहाँ पे आपको full screen display इस इस टाइप से आप सर्च करेंगे। जब आप full screen display आप यहाँ पे डाल के सर्च करेंगे तो आएगा हाइड फुल स्क्रीन इंडिकेटर, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यह वही पेज पे आप यहाँ आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपका गेस्चर सेलेक्ट रहेगा, आपको यहाँ पे बटन वाले को सेलेक्ट कर देना है। जब आप बटन वाले को सेलेक्ट कर देंगे तो आपके फ़ोन में नीचे देखिए जो पहले बटन शो नहीं हो रही थी वो बटन यहाँ से शो होने लगेगी और आपके फ़ोन में ये वर्क भी करने लगी। देखिए यहाँ से हम बैक करते हैं तो हमारी बटन अब हमारे फ़ोन में वर्क करने लगी है।